सिमती सुस्मा कड़कवाल जी, मान्य विधायक डॉक्टर नीरज बोरा जी, सिमरीश कुमार जी, सिमती जै देवी जी, विधान परिशत के मान्य सदस्यगंड, सिमोसिन रजा जी, रामचंदर प्रधान जी, लाल जी परसाथ निरमल जी, सिबुकल नवाब जी, इंजिनियर अवनीश कुमार जी, प्रदेश के मुख्य सचिव से दुर्गा संकर मिस्तर जी, सलाकार से अवनीश अवस्थी जी, प्रमुक्ष सचिव प्रेटन वा संस्कृति से मुकेश समिस्त्राम जी, प्रदेश सासन से जुड़ेवे सभी प्रसासने का दिकारिगण, और प्रदेश भर से आएवे सभी स्वयम सिवगण, और उपस्तित भायों पहनों, आज पावन सरत पूरिमा का उसर है, और देश को कालजई रचना, प्रवसिर राम के जीवन चरित पर आधारिद, रामयण जैसा महा काब्य देने वाले, दुनिया का आधी काब्य रामयण के रचियता, मरसी बालमीकी के पावन जेयनती भी है, इस अवसर पर हम इस अमरित वाठिका में, अमरित गलस यात्रियों से यात्रा के जुड़ेवे सभी स्वेम सेवकों का विदंदन कर रहे हैं, मैं प्रदेश वर से आई वहे, आप सभी स्वेम सिवकों का, जिन्होंने प्रदेश के अलग-अलग गाओं, विकास खंडों, नगर निकायों से आकरके, भारत के बीरों का बंदन करते वे माटी को नमन किया है, और उस कलस यात्रा के साथ, आज आप दिल्ली के लिए प्रस्तान, कल प्रस्तान करेंगे, ब्राजधानी लखनों में आगमन पर मैं आपका हिर्दे से स्वागत करता हूँ, अबिनंदन करता हूँ, भायों बेनों हम सब जानते हैं, कि पहली बार पूरा देश, रास्टिये आयोजनों में एक जुट होकर कि एक कैसे, उन आंदोनों का हिस्सा बनता है, उस अविहान का हिस्सा बनता है, आजादी का मृत महुत सो, उसका एक महत पूर्ण आयोजन रहा है, हमें से किसी भी ब्यक्तिने, 1947 में जब 15 अगस्त को देश आजाद हुआ था, वह दिन नहीं देखा होगा, या जिसने देखा होगा, उसको समर्ण नहीं होगा, जिसको समर्ण भे होगा, तो उन कारिकरों में भागिदार नहीं बना होगा, क्योंकि एक और देश की आजादी थी, दूसरी और विवाजन की तरस्दी थी, लेकिन पहली बार हुआ, जब हर घर तरंगा के माध्यम से प्रधान मंत्री मोदी जी ने पुरे देश को आजादी के अमरित मौत्सो कारिकरम के साथ जोड़ने का एक अभिनो पहल की, और सफलतम आयजन के साथ भारत के हर घर में भारत के आन, मान और सान का प्रतीक करंगा लहरातावा दिखाई दिया। इस औसर पर भारत के सभी अमर सहीतों को स्मण करने का एक औसर भी अलग-अलग कारिकरमों के माध्यम से प्रतेक गाउं, प्रतेक नगर, प्रतेक जन्पद में इस मारकों को सुदिर्डी करन करने, उनके सुन्दरी करन करने, वहाँ पर नमन करने का एक औसर भी हर भारत वासी के मन में, हर भारत वासी के साथ अम्रित मौत्सों के कारिकरमों ने जोड़ा। लेकिन अम्रित मौत्सों के कारिकरम की सुरुवाद आधनिय प्रधान मंत्री जी ने साबर मती के तटपर 21 मार्च 2021 को जो प्रारम किया 15 अगस्त 2023 को उसका एक गिराड सुरूप हम सब के सामने देखने को मिला। और अब गाउं गाउं से हर विकास खंड से हर नगर निकाय से अम्रित कलस में मात्री भूमिके प्रति सर्धा और समर्पन का भाव गत्त करते हुए कृत गिता क्या भाव गत्त करते हुए एक और बीरों का नमन है दोसरे और माटी का वंदन है और इन सब को लेकर के अब एक कलस यात्री देश की राजदानी दिल्ली के लिए प्रस्तान किये हैं आज राजदानी लखनों में आप सब प्रदेश के सभी 75 जन्पदों से 846 विकास खंडों से आप सब आज 762 जो मारे नगर निकाये हैं वहां से होते वे यहां पर पहुँचे हैं मैं इस आउसर पर प्रदेश साथन की ओर से आप सब का हिर्दे से स्वागत करता हो अभिनंदन करता हो इस आउसर पर अने कारिक्रमों के साथ हमें जुड़ने का आउसर प्राप्त हुआ खास्तोर पर चोरी-चोरा सताप्ती महोत्सों का कारिक्रम काकोरी टेन एक्सन का कारिक्रम बटेश्वर में सर्दे अठलवेहरी बास्पेई जी की पावन जन भूमी के आउजन थे जुड़ेवे कारिक्रम और अमर सहीतों के साथ उनके समारकों को भब सुरूप देने के साथ उए अनेक कारिक्रमों के साथ नकेवन परंप्रगत कारिक्रमों के साथ कलाकारों के साथ बलकि आदुनिक्तम कारिक्रमों के साथ तक्निक पराधारित कारिक्रमों के साथ ड्रोन सोखे कारेक्रमों के साथ भी जुड़ने का औसर आजादी के अमरित महत्सों के इन सभी आयूचनों ने हमें दिया वयोजेनों इस औसर पर प्रधान मंत्री जी ने हर भारत वासी के सामने पंच परण का एक विराढ्द संकल्द भी दिया है आज हम सब आजादी के अम्रित महुत्सों के बाद आजादी के अम्रित काल के प्रथम वर्ष में प्रवेश किये हैं आजादी का अम्रित काल का प्रथम वर्ष कैसे आने वाले समय में आगामी 25 वर्ष की काड़ियोशना को आगे बढ़ाते हुए भारत को दुनिया की एक बड़ी ताकत के रुप, विक्सित भारत के रुप में स्तापित करने में सपल होगा इन संकलतों के साथ हर भारतिये को जुड़ना होगा और इसके लिए पंच प्रण प्रधान मंत्री जी ने प्रेकिये इन पंच प्रणों को अपने जीवन का हिस्सा बनाते वे अगर हर भारत वासी आगे बढ़ता है कोई कारण नहीं कि 2047 में जब देश अपनी आजादी का सताप्ति महत्सो मना रहा होगा आजादी का सताप्ति महत्सो सो वर्सों के कार्यों का एक ऐसा दस्तावेज हमारे सामने होगा जब भारत दुनिया की एक बड़ी ताकत होगी और इस बड़ी ताकत के मात्यम से मानोता के कल्याण का और विश्व कल्याण और विश्व सांति का एक नया संदेश पुरी दुनिया को पुरी मानोता को दिया जाएगा उस संकल्प के साथ आजा महां के आगे बढ़ रहे हैं ऐसा नहीं कि आजादी के अम्रित महत्सों में हम लोगों ने कुछ नए करिकरमों के साथ और नहीं उपलब दिया हमेरा प्राप्त हुई हो आजाद उस ब्रिटेन को पचाड़ करके जिस ब्रिटेन ने लगबग 200 वरसों तक भारत में सासन किया था उसे पचाड़ करके भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता बना अ हुआ जब भारत अपनी आजादी का मृत्सों मना रहा था तब दुनिया के 20 बड़े द g20 के उस स्वमों की अद्रफ़ता करने का उसर भी भारत को प्राप्त हुआ और अभी आपने देखा ओगा प्रधानमंत्री जी निक्रत्व में दिल्ली में अजिट टीट्वंटी के समिट ने दुनिया के 40 देशों के रास्ता धक्सों की पस्तिती में भारत की ताकत का एसास दुनिया ने किया आज दुनिया का भारत के प्रति नजरिया बदला है भारत आज एक संकट मोचक के रूप में जाना जा रहा है दुनिया के अंदर जहां कहीं भी संकट आता है भारत और प्रधान मंतरी मोदी जी की और लोग निगाएं लगा कर देखते हैं आसा वही निगाएं उड़ती हैं कि मोदी जी के नित्रतों में मार्ग को परसस्त करने के लिए 142 करों लोग अगर संकल्पित हो करके प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में कारे करना प्रारम करेंगे कोई कारण नहीं आने वाला कल भारत का होगा और 2047 में भारत दुनिया के गड़ी ताकत बन करके दुनिया को मार्ग दरसन और नि भप्यता के साथ पुरी करिमा और गौरव के साथ पुरे अनुसासन के साथ लेकर के जाएंगे अपनी माटी के बंदन के साथ साथ पीरों की नमन के इन करिक्रमों के साथ हम जुड़ेंगे इस विश्वास के साथ मैं आप सभी प्रदेश वर से आएवे स्वेम सेवकों को कलस स्यात्रियों का प्रदेश की राजदानी लखमों में एक बार फिर से विनंदन करता हूं स्वागत करता हूं और विस्वास रख jeżeli खरता हूं क्यों दिनी फेर्फ 1914 मतें वस्थर ने अंतवरी न१िह की 빼गा की जर्री खना समर्पूरा अब महिते हैं बहुत बहुत धन्यवाद मानियों को बस्तिकों देख और आप जब को भी बहुत धन्यवाद कर्प्रिया आपने स्कान पर पड़े रहें आप तभी को प्रतिभाद के इस मेरत पूर्ण और गौरोपूर्ण कारेकरिम में मैं हाँ प्रकेट करता हूं वानि मोक्यबत्रिजी कि एड्रेफर इस वानिया वैंट झांता हूं मद्सचार्ण के इसमाे कि बहुत प्रके ऊंध कर्दाष् Juice